नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम 15 नवंबर 2021 की पांच बड़ी नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, ध्यान से देखें। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। तो एक एक करके आप सभी नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। अपडेट है हमारी जून एग्जाम रिजल्ट की। जून एग्जाम 2021 का रिजल्ट एक बार फिर अपडेट किया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। 15 नवंबर 2021 तक का स्टेटस अपडेट कर दिया गया है। इसको आप चेक कर पाएंगे अपना इनरोलमेंट नंबर डालकर, अपना नौ डिजिट का इनरोलमेंट नंबर जो आपका है उसको डालिए और आप इसको चेक कर पाएंगे, अपने रिजल्ट को चेक कर पाएंगे। इसके बाद ज़्यादातर स्टूडेंट्स का रिजल्ट अपडेट किया जा चुका है। अब भी अगर किसी स्टूडेंट का अपडेट नहीं किया गया है एक या दो सब्जेक्ट का, तो वो भी बहुत ही जल्द कर दिया जाएगा। आपका जो एग्ज़ाम हुए थे वो अगस्त सितंबर में हुए थे, सितंबर से ही आपका रिजल्ट आना शुरू हो गया था, तो सितंबर, अक्टूबर और अब नवंबर ज़्यादातर स्टूडेंट्स का अब रिजल्ट अपडेट किया जा चुका है और अब बहुत ज़्यादा अपडेट आना बाकी नहीं है। अपडेट लगातार आती रहती है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि आपका जो पिछला दिसंबर 2020 का भी जो रिज़ल्ट था उसकी अपडेट काफ़ी महीने बाद तक भी आती रही थी, लेकिन उसके बाद फिर जो रिज़ल्ट की अपडेट्स होती हैं उनमें कोई रिज़ल्ट नहीं आता, वो खाली अपडेट्स होती हैं। तो अब ज़्यादातर स्टूडेंट्स का रिजल्ट आ चुका है, अब काफ़ी कम स्टूडेंट्स का रिजल्ट। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और revaluation के रिजल्ट की भी एक और अपडेट जारी की गई है। 15 नवंबर 2021 को revaluation का रिजल्ट भी अपडेट किया गया है, जिसको आप चेक कर सकते हैं। आपके लिए इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप revaluation का फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप, अगर आपका जो रिज़ल्ट है जून एग्ज़ाम रिज़ल्ट का वो आया है, उससे आप सेटिस्फाइड नहीं है, तो 30 दिन के अंदर उस सब्जेक्ट का आप revaluation का फॉर्म भर सकते हैं और आपका रिजल्ट भी लगभग 30 से 35 दिन के अंदर रिलीज़ कर दिया जाता है। तो अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से नया शेड्यूल जारी किया गया है बी ए पी सी के स्टूडेंट्स के लिए। उनका B P C E zero two two का प्रैक्टिकल होने वाला है, साढ़े दस बजे से वो शुरू होगा 20 नवंबर 2021 को। और गूगल मीट का लिंक भी यहाँ पर जारी किया गया है, तो इसको आप ज़रूर इस शेड्यूल को चेक कर लें। अगर आप बी ए पी सी के स्टूडेंट हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं और project submission के लिए आपके लिए ऑनलाइन लिंक जारी कर दिया गया है दिसंबर 2021 के लिए। जो भी प्रोजेक्ट सबमिट करवाना चाहते हैं, डाइसर्शन सबमिट करवाना चाहते हैं, फील्ड वर्क जर्नल सबमिट करवाना चाहते हैं, इंटर्नशिप रिपोर्ट सबमिट करवाना चाहते हैं, तो सभी के लिए आपके लिए ये ऑनलाइन लिंक जारी कर दिया गया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सिर्फ D E C E zero four को छोड़कर इसका लिंक आपके लिए सेपरेटली इग्नू जारी करेगा बाद में। इसमें आप सभी को प्रोजेक्ट को अपलोड कर सकते हैं। सिर्फ आपको ये ध्यान में रखना है कि असाइनमेंट्स को इसमें आपको अपलोड नहीं करना है और साइनॉप्सिस के लिए अलग फॉर्मेट दिया गया है। साइनॉप्सिस के लिए आपको क्या करना है, अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट में जाइए और वहाँ पर जो कॉन्टैक्ट है वहाँ पर उनको आप सबमिट कर सकते हैं, वहाँ पर उनके ईमेल पर भेज सकते हैं अपने साइनॉप्सिस को अप्रूवल के लिए। या फिर दूसरा तरीका भेजा गया है कि जो भी आपका स्कूल है उसमें जो स्कूल के कॉन्टैक्ट है उनके ईमेल, आपकी जो फैकल्टी है उनके ईमेल आईडी पर भी आप साइनॉप्सिस को अप्रूवल के लिए भेज सकते हैं। ये पूरे इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इसको आपको फॉलो करना है। इसके ऊपर एक वीडियो मैंने सेपरेटली भी बनाई है, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं तो आपके लिए GRADE CARD भी अपडेट किया गया, जिसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे जिनका प्रमोशन के जो रिजल्ट चले गए थे, प्रमोशन का जो रिजल्ट का GRADE CARD जो आया था वो चला गया था, वो वापस आप जारी कर दिया गया है। तो आप एक बार सभी स्टूडेंट अपना GRADE CARD जरूर चेक करें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।